आज हम आपके सामने gulzare-naseem को पेश करेंगे। gulzare-naseem ये मसनवी पंडित दयाशंकर नसीम की है, जिसको मुरत्तब रशीद हम रशीद हसन खान ने किया। अब ये सवाल है कि रशीद हसन खान ने किस सन में इसे तरतीब दिया। आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पंडित दया नारायण पंडित दयाशंकर नसीम के मुतालिक। पंडित दयाशंकर शंकर कोल था, दया नाम पंडित दयाशंकर कोल था और तखल्लुस नसीम था। वालिद का नाम गंगा प्रसाद कोल था। नसीम के खानदान कश्मीर आकर लखनऊ आबाद हो गई थी, ये सब जरूरी नहीं है। नसीम की पैदाइश 1811 में हुई थी, ये असल है। अब gulzare-naseem जो नसीम लखनवी लखनऊ में 1811 में पैदा हुए। रशीद अहमद खां के मुताबिक 1845 को इंतकाल हुआ, अठारह सौ चौवालीस पैंतालीस में इंतकाल हुआ। 1811 में लखनऊ में पैदा हुए, 1845 में लखनऊ में उनकी वफात हुई। नसीम के ताल्लुक दबिस्तान लखनऊ से था। नसीम के नसीम gulzare-naseem का जो gulzare-naseem ये मसनवी के मुतालिक हमने बहस कर ली थी। अब हमें ये बहस करना है कि gulzare-naseem में अब तक क्या क्या सवालात आ रहे हैं। gulzare-naseem दया शंकर नसीम की किताब जो है उसके मुतालिक सबसे पहले उन्नीस सौ पंचानवे में जो question आया था वो इस तरह से था, ईजा एजाज इख्तिसार, एजाज ईजाज इख्तिसार किस मसनवी की खुसूसियत है? ये जून जून उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंचानवे में आया था। ईजाज इख्तिसार याद रखिए, ईजाज ईजाज इख्तिसार gulzare-naseem की खुसूसियत है। दिलबर बेसवा का किरदार किस मसनवी में पाया जाता है? दिलबर बेसवा का किरदार gulzare-naseem में पाया जाता है, छियानवे में आया था। ताजुल मलिक किस मसनवी का किरदार है? gulzare-naseem का है, 2004 में आया था। दयाशंकर नसीम के उन अशार में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? जैसे लिखा है उसमें, मुंह धोने से धोने जो आंख मल, मलती आई, मुंह धोने आँख मलती आई, पर आबो वो चश्म हौज पाई। देखा तो वह गुल हुआ हवा है, हवा हवा है, कुछ और ही गुल खिला हुआ है। इसमें तलमीह दे रखा है, रियायत लफ्जी दे रखा है, मुबालगा दे रखा है और मरातुन नसीर दे रखा है। अगर मरातुन नज़ीर ये सब अगर इस इस्तिलाहात अगर आपको सुनना है तो मैंने एक वीडियो बनाई है इस्तिलाहात पर, आप उनको सुन सकते हैं। हम उसका, उसके ये डिस्क्रिप्शन अपने इस, इस, इस वीडियो के इसमें दे देंगे। तो इसमें देखना क्या है कि ये कौन सी इसमें सनात इस्तेमाल हुई है। मुँह धोने मुँह धोने जो आँख मल मलती आई, मुख धोने जो आँख मलती आई, पर आबो चश्म हौज पाई, देखा तो वो गुल हवा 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 है, हवा हुआ है, कुछ और ही गुल खिला हुआ है। इसका है रियायत लफ्जी। रियायत लफ्जी किसको कहते हैं? जिसमें लफ्जों की रियायत हो, ठीक है। और तीसरा, अब उसके बाद आया है 2007 में एक, एक सवाल आया है, लाए उस बुत का इल्तिजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। दयाशंकर नसीम का ये किसका शेर है? दयाशंकर नसीम का ये सवाल आया था। किस्सा गुल बकावली को किसने अपने मसनवी में नज्म किया? दयाशंकर नसीम का 2011 में था। ताजुल मलिक किस मसनवी का किरदार है? ये सवाल 2011 में। ताजुल मलिक किस मसनवी का किरदार है? gulzare-naseem का। जैनुल मलिक किस मसनवी का किरदार है? जून 2012 में आया था। जैनुल मलिक gulzare-naseem का। इसके मुतालिक अगर देखें तो उनके किरदार से मुतालिक, उनके किरदार है जैनुल मलिक, ताजुल मलिक, उनके चार बेटे, जैनुल मलिक पूरब का बादशाह है, ताजुल मलिक जो के शहजादा है, जैनुल मलिक का सबसे छोटा लड़का है। चार भाई था, उसमें से जैनुल जैनुल मलिक के चार बेटे थे, ताजुल मलिक सबसे छोटा था, ये पांचवा था ताजुल मलिक। जैनुल मलिक किस मसनवी का किरदार है? ये तो हो गया, 2012 में आया था gulzare-naseem का। दया शंकर नसीम के उस्ताद का नाम क्या है? ये सबसे मुश्किल है। दया शंकर नसीम के उस्ताद का नाम पूछा था, 2012 जून का था ये भी सवाल।
उस्ताद का नाम आप इसमें दे रखा है नासिक मीर हसन दर्द आतिश। किसका था? अब इसमें दो मिनट सोचकर बताइए। किसका था? दया नस, शंकर नसीम मैं किसका किसके उस्ताद थे? तो मैं आपको बताता हूँ कि वो आतिश के उस्ताद थे। आ, आतिश के शागिर्द थे सॉरी आतिश के शागिर्द थे। दयाशंकर नसीम का ताल्लुक किस दबिस्तान से था? लखनऊ दबिस्तान से, आपको बता दिए, लखनऊ दबिस्तान से। लाए उस बुत को इल्तिजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके, किस शायर का तख, किस शायर की तख्लीक है? ये सवाल दो बार पूछ चुका है। एक बार 2007 में और 2013 में इसको फिर उसी शेर को दोहराया है। ये तख्लीक दयाशंकर नसीम का है। लाए उस बुत को इल्तिजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके हाँ। मसनवी gulzare-naseem के इस शेर में हाँ इस शेर में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? 2013 जून का ये भी सवाल था। हुस्न कफ हुस्न कफ, जिस कफ में वो गुल हो दाग हो जाए, जिस कफ में वो गुल हो दाग हो जाए, जिस घर में हो गुल चिराग हो जाए, जिस घर में हो गुल चिराग हो जाए। ये हमारे आपको सनअत से मुताल्लिक मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वो देख लीजिएगा। इसमें कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? तजाद, रियायत लफ्जी, मरात नज़ीर, तजनीस ताम। तजनीस ताम हुआ। एक ही जिन्स से जो निकले उसे तजनीस ताम कहते हैं। यहाँ पे तजनीस ताम इस्तेमाल हुआ है। तजनीस से मुतालिक हमने वीडियो बना रखा है, उस पर आप देख सकते हैं तजनीस किसको कहते हैं। एक ही एक ही जिन्स से हो, जैसे जैसे जिस कफ में जिस कफ में वो गुल हो दाग हो जाए, जिस घर में वो गुल, जिस घर में गुल हो चिराग हो जाए। चिराग, दाग और चिराग का इसमें क्या तजनीस ताम अभी जहन में नहीं है, देख लीजिए आगे। मसनवी gulzare-naseem के इस शेर में किस सनात का इस्तेमाल किया गया है? जो नखल था सोच में खड़ा था, जो नखल था सोच में खड़ा था, जो बर्ग था हाथ मल रहा था।
इसमें कौन सा हुआ है? हुस्न तालील इस्तेमाल हुआ है। हुस्न तालील, जिसमें कोई वजह हो, उसको हुस्न तालील कहते हैं, चाहे वो वजह किसी तरह से भी हो, उसको हुस्न तालील कहते हैं। जो नखल था, सोच में खड़ा था, जो बर्ग था, हाथ मल रहा था। हुस्न तालील वजह की वजह से, इल्लत की वजह से आया है हुस्न तालील। किस नाम से वज़ीर बनी हुई थी? मसनवी gulzare-naseem में गुलजा, गुल, गुलशन निगार में ज़ैनुल मलिक और ताजुल मलिक से मुलाकात के वक्त बकावली किस नाम से वज़ीर बनी हुई थी? ये सवाल बहुत बार आता है। 2013 में पूछा गया था कि गुलशन निगार निगार में ज़ैनुल मलिक और ताजुल मलिक से मुलाकात के वक्त बकावली किस वज़ीर, किस हाँ किस नाम से वज़ीर बनी हुई थी? फर्रुख नाम से वज़ीर बनी। दयाशंकर नसीम ने किस अहद में होश संभाला था? किस अहद में होश संभाला होश संभाला था? दयाशंकर नसीम ने होश किस सन में संभाला था? तो अहद अमजद अली शाह में, अहद अमजद अली शाह में होश संभाला था। मसनवी, किस मसनवी में रियायत लफ्जी ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है? रियायत लफ्ज सवाल आया था 2014 में कि किस मसनवी में रियायत लफ्जी का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है? तो gulzare-naseem में। इसे तो बस तुम और मैं ही पढ़, पढ़ेंगे, तुम इसलिए इसके इसके मुसन्निफ हो और इसमें इसलिए कि तुम्हारा उस्ताद हूँ। आतिश ने ये जुमला किससे मुखातब होकर कहा था? 2015 में आया था, दयाशंकर नसीम से मुखातब होकर कहा था। तुम्हारा उस्ताद हूँ, आतिश ने ये जुमला किसके से मुखातब होकर कहा था? दयाशंकर नसीम से कहा था। और 2015 में एक और सवाल आया था दिसंबर में, उर्दू की किस मारूफ मसनवी में मजहब इश्क का नसरी किस्सा मंजूम है? किस मारूफ मसनवी में मजहब इश्क का नसरी किस्सा मंजूम है? तो gulzare-naseem में 2015 में आया था। मसनवी gulzare-naseem में परी परी रूह अफजा की माँ का नाम क्या है? रूह अफजा परी की माँ का नाम क्या है? जिसको ताजुल मलिक छोड़ा, वहाँ से रिहा करवा कर लाता है, हुस्न आरा नाम है। उसकी रूह अफजा परी की माँ का नाम हुस्न आरा है। हिकायत नसीहत गिरी मुर्ग असीरो नाफहमी सयाद की, ये सुर्खी किस मसनवी में है? ये एक हेडलाइन है, मतलब सुर्खी है कि हिकायत नसीहत गिरी मुर्ग असीरो ना फहमी सयाद की, जुलाई 2016 में आया था ये gulzare-naseem से ये question. इकरार में थी जो बेहयाई, शर्माई लजाई मुस्कुराई, ये किस मसनवी का शेर है? 2016 जुलाई में आया था gulzare-naseem से। इकरार में थी जो बेहयाई, शर्माई लजाई मुस्कुराई, ये gulzare-naseem से। गुल बकावली का किस्सा किस मसनवी में नज्म हुआ है? गुल बकावली का किस्सा gulzare-naseem में हुआ है, ये भी 2016 में आया था। चित्रा चित्रा सीन किस मसनवी का किरदार है? 2017 में आया था gulzare-naseem का। हाँ, मसनवी gulzare-naseem पहली बार शाय कब शाय हुआ? 2017 में ये question आया था, 1844 में हुआ था। gulzare-naseem में किस रूप में बकावली ताजुल मलिक से मिलने जाती है? किस रूप में ताजुल मलिक से? फर्रुख इब्न फिरोज के नाम से। मसनवी gulzare-naseem का असल फारसी किस्सा किसका लिखा हुआ है? नवंबर 2017 का है, इज्जतुल्लाह बंगाली का। मार्का चकबस्त शरर किस किताब की तनाजुर में पेश आया? ये दिसंबर 2018 का था कि मार्का चकबस्त शरर किस किताब के तनाजुर में पेश आया, तो ये आया gulzare-naseem के। मसनवी gulzare-naseem में बकावली जमीला के साथ रूह अफजा की खबर लेने जाती है तो कितने दिन बाद लौटती है? तो सात दिन बाद लौटती है। मसनवी gulzare-naseem में बकावली की शादी का पैगाम लेकर कौन जाता है? जून 2019 का किस्सा है, सवाल है, हुस्न आरा जाती है।
इस तरह तो ये मसनवी पूरी हो हो गई।